I mobile pay application में fingerprint lock कैसे लगाया जाता है तो आज की इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि आई मोबाइल एप्लीकेशन में fingerprint lock कैसे लगाया जाता है। जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि किस तरीके से fingerprint आपको लॉक लगाना है अपने I mobile pay application में।
पहले हम जो है यहाँ पे फोर डिजिट का एक पासवर्ड होता है जो कि यहाँ पे हम लॉगिन करके इंटर कर सकते हैं अपने अकाउंट में। तो यहाँ पे मेरा जो है अकाउंट ओपन हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप नहीं जानते हैं कि I mobile pay क्या होता है, इसको जो है icicc bank ने लॉन्च किया है और आप जो है किसी भी अकाउंट का अगर आपका खाता है तो इस ये आई मोबाइल एप्लीकेशन जो है आप यूज कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे fingerprint आप इसमें लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं व्यू बैलेंस के नीचे में मैनेज यूपीआईडी है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक देख सकते हैं fingerprint का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं fingerprint का, तो यहाँ पे इसे एनेबल कर देंगे। एनेबल करने के बाद यहाँ पे enablefingerprint आएगा, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे ये सक्सेस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे, यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको बोला जाएगा कि आपका जो है फ़ोन जो है fingerprint के सेंसर पे आप उंगली को सटाइए। तो चलिए हम यहाँ पे सटा देते हैं। ये लोडिंग हो गया। उसके बाद यहाँ पे fingerprint ये लॉक लग चुका है। तो यहाँ पे हम अगर बैक आते हैं, यहाँ पे इसको मतलब लॉग आउट कर देते हैं। उसके बाद हम इस फिर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम ओपन कर सकते हैं fingerprint lock लगा के। तो यहाँ पे देखिए लॉगिन यूजिंग fingerprint, तो यहाँ पे फिर से अपने फ़ोन का जो सेंसर होता है, जो fingerprint अगर आप में सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे फिर से आप सटाएंगे। सटाने के बाद ये देखिए मेरा अकाउंट जो है ओपन हो चुका है। तो आप इसी तरीके से अपने I mobile pay application में जो है fingerprint lock लगा सकते हैं एवं बहुत ही ज़रूरी है ये।
सो दोस्तों आप इसी तरीके से fingerprint लगा सकते हैं। सो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा।